नमस्कार दोस्तों, मैं uday lad फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन में। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। तो दोस्तों, देसी मुर्गी पालन का यह व्यवसाय हर गांव में, हर नगर में, हर नगर निगम में, महानगर निगम में पहुंच चुका है। हर घर घर तक यह जो व्यवसाय है दोस्तों दस्तक दे रहा है। लेकिन यह व्यवसाय करते हुए आज तक जो अनगिनत सवाल, अनसुलझे सवाल मुझ तक पहुंचे थे दोस्तों, उनका सॉल्यूशन आज आपको दूंगा। सवाल क्या था दोस्तों? तो सवाल यह था कि सैकड़ों सालों से अगर यह व्यवसाय हमारे गांव देहात में होता था तो इस व्यवसाय से हम मन चाहा लाभ क्यों नहीं उठा रहे थे? आज तक इस व्यवसाय की बढ़ोतरी क्यों नहीं हुई? आज तक देसी मुर्गी पालन में इस व्यवसाय की जो स्ट्रेंथ थी वो क्यों नजर नहीं आई? तो दोस्तों, इसमें से जो समस्याएं उत्पन्न हो चुकी थी कि असल में देसी मुर्गी पालन आज तक दोस्तों जो यहां पर टेक्नोलॉजी थी या मॉडर्न जो मेथड थी उससे अनजान थी, महरूम थी। इसके कारण दोस्तों देसी मुर्गी पालन व्यवसाय की उतनी उन्नति नहीं हुई। लेकिन आजकल दोस्तों जो इनक्युबिटर है, चूजे निकालने वाली मशीन है, इसका इस्तेमाल करने से आज देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय को भी पंख लग चुके हैं और दिन दुगनी और रात चौगुनी प्रोग्रेस यह व्यवसाय कर रहा है। लेकिन कोई कोई किसान मित्र, कोई कोई हमारे मुर्गी पालक भाई वहां पर प्रश्न पूछते हैं कि असल में फिर कुदरती मेथड से मुर्गी के नीचे अंडे रखकर चूजे प्राप्त करना क्या सही है, या अगर हम मॉडर्न टेक्निक का इस्तेमाल करते हुए इनक्युबिटर यानी चूजे निकालने वाले मशीन का सहयोग ले, क्या ये हमारे लिए अच्छा है? तो दोस्तों आज दोनों बातों का कंपैरिजन आपको मिलेगा। आपके मन में आ चुके आने वाले अनसुलझे हर सवाल का आज आपको जवाब मिलेगा, बशर्ते अगर आप यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखते हैं तो। इसलिए दोस्तों आपको कुदरती मेथड यानी मुर्गी के नीचे अंडे रखकर चूजे प्राप्त करना आपके लिए अच्छा रहेगा या आपके लिए इनक्युबिटर मशीन यानी चूजे निकालने वाली मशीन अच्छी रहेगी। दोस्तों इन सभी सवालों के आने वाले हर बिंदु के आपको विस्तार से विश्लेषण दिया जाएगा, बशर्ते आप आखिर तक इस वीडियो के साथ जुड़े रहे। साथ ही में दोस्तों यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखते हुए अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को आप जरूर एक लाइक कर दीजिए और ज्यादा से ज्यादा मेरे हर किसान मित्र तक, किसान भाई तक, मुर्गी पालक भाई तक इस वीडियो को पहुंचा दीजिए, क्योंकि गांव देहात, नगर निगम, महानगर निगम, तहसील, जिला हो, कहीं भी दोस्तों आज उतनी मात्रा में रोजगार नहीं है। हर बेरोजगार युवा, हर वयस्क आबादी दोस्तों ऐसे वीडियो का इंतजार कर रही है कि कोई वीडियो आएगा जो उनका टोटली दोस्तों नसीब बदल सकेगा।
लो दोस्तों, इसलिए इंडियन मुर्गी पालन का हर वीडियो नसीब बदलने वाला होता है, नई चेतना जगाने वाला होता है, इसलिए वीडियो शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपका सब्सक्राइब रहा होगा दोस्तों तो वीडियो की दाईं तरफ निचली साइड को आकर जो लाल निशान आपको दिखता है उस, उसको टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में एक घंटी आएंगी, उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को, नोटिफिकेशन को अगर आप ऑन करेंगे तो आपको आने वाला हर वीडियो देखने को मिलेगा दोस्तों, जिससे कि आपके ज्ञान में 100% बढ़ोतरी होगी। और साथ ही में दोस्तों आपके मन में कोई दिक्कत, समस्या, शिकायत, आपत्ति, तकलीफ हो या कोई सवाल रह रह के आपके मन में आता होगा तो कमेंट्स बॉक्स है दोस्तों, बेझिझक बेफिक्री से आप वहां पर मुझ तक सवाल भेजिए। आपका आने वाला हर सवाल जवाब के साथ आपको अगले वीडियो के साथ सॉल्यूशन के साथ मिल जाएगा। लेकिन इसके लिए आप सब्सक्राइब करके घंटी को ऑल कर देंगे तो ही आपको आपका सॉल्यूशन और जवाब मिल सकेगा। तो देखिए दोस्तों, देसी मुर्गी पालन मेरा हर भाई करना चाहता है। देसी मुर्गी पालन हर व्यवसाय का जड़ बन चुका है। आज बेरोजगार युवा है या कभी भी लॉकडाउन लगने की जो वहां पर दोस्तों हम वो संभावना बोल रहे हैं, तो ऐसे में देसी मुर्गी पालन इकलौता व्यवसाय आपके सामने पर्यायवाची बन के वहां पर खड़ा है दोस्तों। तो ऐसे में इस देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में दो पद्धतियां हैं दोस्तों, दो विधि है यहां पर कि इसमें एक तो कुदरती मेथड, मुर्गी के नीचे अंडे रखकर चूजे प्राप्त करना एक मेथड है, या नई नवेली दोस्तों इनक्यूबेटर मेथड, जो कि पिछले कुछ सालों की सबसे बड़ी दोस्तों हम विज्ञान की क्रांति है, ऐसा भी कह सकते हैं। तो इसके अनुसार दोस्तों इनक्यूबेटर में यानी क्या कि उसमें अंडे डाले जाते हैं बिना मुर्गी के दोस्तों 21 दिन तक वहां पर पूरी प्रोसेस अवेलेबल की जाती है कि जिसके कारण दोस्तों आपको 21 दिनों के बाद वहां पर चूजे मिल जाते हैं। बहुत ही सफलता से इस इनक्यूबेटर मेथड का यहां पर इस्तेमाल किया जा रहा है दोस्तों। आज तक आपको पता नहीं होगा दोस्तों, तो यह मेथड बहुत ही आपके लिए सहूलियत वाली है और सपोर्ट वाली है, ऐसा कोई कहने में कोई भी हर्ज नहीं है। लेकिन इनक्यूबेटर का इस्तेमाल करते हुए कुछ आपके मन में समस्याएं वहां पर पैदा की जाती है। वह समस्या क्या है और उसके बाद हम कुदरती मेथड और जो इनक्यूबेटर है दोस्तों इनकी तुलना करेंगे। दोस्तों पहली समस्या आपके मन में प्रश्न चिन्ह उपस्थित किया जाता है कि पहला कंफ्यूजन होता है कि क्या इनक्यूबेटर में अगर हमने देसी मुर्गी के अंडे डाले तो क्या देसी मुर्गी के चूजे निकलेंगे। दोस्तों 100% यकीन कीजिए कि अगर आप देसी मुर्गी के अंडे इनक्यूबेटर में डालते हैं तो चूजे भी देसी ही मुर्गी के निकलेंगे, उसमें कोई भी दिक्कत आपत्ति शिकायत नहीं है दोस्तों। और इसमें 0.01% का भी कोई भी सच नहीं है दोस्तों। यहां पर कोई भी कंफ्यूजन आपके मन में मत रखिए कि क्या देसी मुर्गी के अंडे डालेंगे तो क्या दूसरी ब्रीड निकलेगी। दोस्तों देसी मुर्गी के अंडे डालेंगे तो 100% देसी मुर्गी के ही चूजे निकलेंगे। दूसरी समस्या क्या होती है दोस्तों, कि क्या इसमें से निकलने वाले चूजे सक्षम निकल पाते हैं? दोस्तों, आपके मुर्गी के नीचे से निकलने वाले चूजे तो असक्षम निकलेंगे, लेकिन इनक्युबिटर में से निकलने वाले हर चूजा सक्षम निकलता है, इसलिए यह भी दिक्कत नहीं। तीसरा सवाल आता है कि क्या इनक्युबिटर से निकलने वाले चूजों की जो रेजिस्टेंस पावर होती है, कि बीमारियों के खिलाफ लड़ने की जो क्षमता होती है, क्या असल में वह मजबूत होती है? दोस्तों, मुर्गी से निकलने वाले चूजों से, इनक्युबिटर के निकलने वाले चूजों से अगर आप कभी कंपैरिजन करेंगे तो 100% बीमारियों के खिलाफ लड़ने की क्षमता इनक्युबिटर में से निकले वाले चूजों की ज्यादा होती है। इसलिए दोस्तों, इनक्युबिटर के इनक्युबिटर के बारे में आपके मन में जो जहनी सवाल कोई कंफ्यूजन तैयार करता है तो उसके यह सॉल्यूशन है। अभी हम देखेंगे दोस्तों कि फिर कुदरती मेथड का इस्तेमाल किया तो क्या फर्क हो सकता है और इनक्युबिटर का उसी जगह इस्तेमाल किया तो हमें कितना यहां पर दोस्तों लाभ पहुंच सकता है। दोस्तों, आज के इस कॉम्पिटिटिव सीजन में कॉम्पिटिटिव जो टोटल जनरेशन है और आज की सदी दोस्तों बहुत ही स्पर्धात्मक हो चुकी है और ऐसे में दोस्तों हर कोई आमदनी के पीछे दौड़ रहा है। हर किसी मेरे नौजवान को, वयस्क आबादी को पैसा कमाना है दोस्तों, और इसीलिए वह नई नई तरकीबों को अपना रहे हैं। और दोस्तों, अगर आपको लाखों में मुनाफा प्राप्त करना हो, आपका शेड आपको बड़ा करना हो, तो दोस्तों आपको यह कुदरती मेथड वहां पर छोड़कर देनी पड़ेगी, क्योंकि कुदरती मेथड की कुछ वहां पर दोस्तों बाधाएं हैं, कुछ मर्यादाएं हैं कि जिससे आप आगे नहीं बढ़ सकते हैं। तो दोस्तों पॉइंट नंबर एक, अगर हम कुदरती मेथड देखेंगे और इनक्युबिटर की मेथड देखेंगे दोस्तों, सबसे बड़ा और पहला सवाल है दोस्तों कि कुदरती मेथड से मुर्गी के नीचे अंडे रखकर चूजे प्राप्त करने में समय बहुत जाया होता है और इनक्युबिटर का इस्तेमाल करने से समय की बचत होती है, जिससे कि कम से कम समय में आप ज्यादा से ज्यादा मुनाफा प्राप्त कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर दोस्तों, अगर एक मुर्गी को आप संभालते हैं दोस्तों साल भर के लिए, तो वह मुर्गी आपको 15 से 16 दिन अंडे वहां पर जो है दोस्तों देने के लिए लगाएगी। उसके बाद में 20 से लेके 21 दिन उसको चूजे निकालने के लिए लगेंगे और वहां से दोस्तों 80 दिन उसको वहां पर फिर से अंडे के अंडे पर आने के लिए लगेंगे। यानी एक मुर्गी साल भर में ज्यादा से ज्यादा दोस्तों 3 बार चूजे निकाल सकती है। लेकिन इनक्युबिटर सेक्शन का इस्तेमाल करेंगे, इनक्युबिटर का इस्तेमाल करेंगे तो वही मुर्गी, वही अंडे, वही समय और आपकी निकलने वाली बैचेस की संख्या बहुत बढ़ जाएंगी। कैसे तो देखिए दोस्तों, अगर आप एक मुर्गी के नीचे तकरीबन 15 से लेके 16 अंडे रखते हैं तो आपको तकरीबन तकरीबन 12 चूजे वहां पर मिल जाएंगे। लेकिन इसी जगह पर आप यहां पर दोस्तों 100-100 अंडे उस इसमें इनक्युबिटर में डालेंगे कि साल भर में 140 से लेके 150 एक देसी मुर्गी के, तो दोस्तों आपको लगभग लगभग एक सौ बच-, एक सौ बीस चूजे वहां पर मिल जाएंगे। यानी कि 12 इसकी एक बैच और 4 महीने के 12 चूजे, तो 12 माह में आपको दोस्तों 36 चूजे मिलेंगे, यानी कि तकरीबन तकरीबन 30 चूजे। लेकिन इनक्युबिटर का उसी जगह उसी समय उसी मुर्गी के साथ इस्तेमाल करेंगे तो आपको दोस्तों 120 यानी 4 गुना ज्यादा दोस्तों आप वहां पर चूजे प्राप्त कर सकते हैं। अगर वही मुर्गी हो लेकिन मेथड अगर पारंपरिक की जगह ये आधुनिक यानी मॉडर्न हो तो। उसके बाद दोस्तों एक और बात समझिए कि अगर आप मुर्गी के नीचे अंडे रखते हैं तो आप वहां पर सिर्फ सर्दियों के मौसम में अच्छा खासा रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। गर्मियों के मौसम में बढ़ने वाली गर्मी में दोस्तों मुर्गी उतनी सक्षमता से अंडों में से चूजे नहीं निकाल पाती है। और ऐसा ही हाल दोस्तों बरसात के मौसम में है। बरसात में जब बिजली कड़कती है दोस्तों तो बिजली के कड़कने के साथ ही मुर्गी का कंसंट्रेशन बिगड़ जाता है दोस्तों, और ऐसे में चूजे पर्याप्त मात्रा में नहीं मिल पाते हैं। इसलिए आप 12 माह का सोचेंगे तो भी दोस्तों सिर्फ 4 माह यानी सर्दियों के मौसम में ही आप अच्छा खासा रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इनक्युबिटर का इस्तेमाल करते हैं तो इनक्युबिटर के अंदर का तापमान और बाहर का तापमान, इसमें जमीन आसमान का फर्क होता है। जितना तापमान अंडों में से चूजे निकालने के लिए चाहिए उतना ही पर्याप्त तापमान इस मशीन के अंदर होता है दोस्तों, और इस कारणवश आपको मिलने वाला रिजल्ट 12 माह तक दोस्तों सक्षम मिलता है। और यही दोस्तों सबसे बड़ा सरस पॉइंट यहां पर है कि प्लस पॉइंट क्या है कि पारंपरिक विधि से सर्दी के मौसम में ही चूजे मिलेंगे, लेकिन आपको अगर 12 माह तक चूजे अनडाउटली चाहिए दोस्तों तो इनक्युबिटर के सिवा दूसरा कोई भी सॉल्यूशन आपके सामने है ही नहीं। तीसरी बात दोस्तों, आजकल मुर्गियों की ब्रीड क्रॉस हो चुकी है और ऐसे में मुर्गी 17 से 18 दिन तक अंडे पर बैठती है, लेकिन 18वें दिन अंडे जो है घुमाना बंद कर देती है और उसमें से चूजे निकल नहीं पाते हैं। कभी-कभी मुर्गी वहां पर अंडे पी जाती है तो कभी-कभी अंडों को फोड़ देती है, यानी कि आपको मुर्गी के नीचे अंडे रखने के बाद भी गारंटी नहीं है कि दोस्तों क्या आपकी मुर्गी आपको अच्छा खासा रिजल्ट दे सकेगी। लेकिन अनडाउटली दोस्तों इनक्युबिटर में ऐसी बात नहीं है।
आपका इनक्यूबेटर भेदभाव करता नहीं है। आपका इनक्यूबेटर अंडों में का जो पानी कहा जाता है, अंडे पी भी नहीं लेता है, अंडों को फोड़ता भी नहीं है दोस्तों। यानी कि आपने अगर 100 अंडे सही डाले दोस्तों तो आपको 75 से लेके 85 चूजे मिलना तय है। लेकिन ऐसी गारंटी दोस्तों मुर्गी के नीचे अंडे रखने के बाद आप नहीं दे सकते हैं। इसलिए दोस्तों आज की सदी में, आज के इस दशक में, आज के इन सालों में आपको इनक्यूबेटर इस मॉडर्न तकनीक को अपनाना ही पड़ेगा, तो ही आप सफलता की उच्च कुंजी को और सफलता के उस बड़े पहाड़ को वहां पर पार कर सकते हैं, लांध सकते हैं, अगर आप आधुनिक तंत्र का इस्तेमाल करते हैं तो। चौथा बिंदु दोस्तों यहां पर टीकाकरण। जब मुर्गी के नीचे अंडे रखकर चूजे आप निकालते हैं तो दोस्तों निकलने वाली बैच 10 चूजे 12 चूजे इससे ज्यादातर बहुत बड़ी नहीं होती है। ऐसे में इन छोटे लॉट में हम टीकाकरण नहीं करते हैं, क्योंकि इन छोटे लॉट में 10-12 चूजों के लिए हमें लासोटा, गंबोरा, वाइमेरॉल, ब्रोटॉन, कैल्शियम बी कॉम्प्लेक्स 12 डी थ्री लाना पर्याप्त मात्रा में दोस्तों जो है अच्छा नहीं रहता है, या इतना महंगा यह गिरता है कि जिसकी खरीद करना इन 10-12 चूजों के लिए वहां पर दोस्तों आइडियल नहीं होता है। लेकिन ऐसा कोई भी प्रॉब्लम इनक्यूबेटर में नहीं होता है, क्योंकि इनक्यूबेटर में आप लगभग 100 अंडे डालोगे तो 75 से लेके 85 चूजे निकलेंगे और इनके लिए आपको Lasota, Gumboro, Vimerol, Broton, B complex 12 D three जो कि कैल्शियम के साथ मिलाकर दिया जाता है, इन सभी का उचित मेडिसिन का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। फिर आप बताइए कि आपका कौन सा चूजा वहां पर सक्षम होगा? क्या जिस पे टीकाकरण किया गया है वह सक्षम होगा या जिस पे टीका नहीं किया गया है वह सक्षम होगा? दोस्तों दुनिया का कोई भी शिक्षित या अशिक्षित वहां पर नौजवान या वयस्क हो वह भी आसानी से आपको जवाब दे सकेगा। इसलिए दोस्तों आपको दिल से बहुत बड़ी गुजारिश एवं विनती है दोस्तों कि आप देसी मुर्गी पालन में सभी कंफ्यूजन को दूर रखते हुए इनक्यूबेटर का इस्तेमाल करिए। आप सेमी ऑटोमेटिक इनक्यूबेटर लीजिए, फुल्ली ऑटोमेटिक इनक्यूबेटर लीजिए, लेकिन इनक्यूबेटर लीजिए दोस्तों। आज की यह पीढ़ी, यह जनरेशन नई नई तकनीकों को अपनाकर स्टार्टअप कर रही है दोस्तों। और मुर्गी पालन में, देसी मुर्गी पालन में सही मात्रा में आपको स्टार्टअप करना है तो ये स्टार्टअप की राह दोस्तों इनक्यूबेटर से शुरू होती है और इनक्यूबेटर पे ही खत्म होती है। आखिर में आपको सोच विचार करना है, विचार विमर्श करना है कि आपके लिए क्या सही है क्या गलत है।
लेकिन मेरी आपको सलाह होगी और सही सच्ची सलाह होगी कि अगर आपको आगे बढ़ना है, अगर आपको मेरे भारतवर्ष को आगे बढ़ाना है तो देसी मुर्गी पालन का व्यवसाय का चुनाव करिए। लेकिन देसी मुर्गी पालन को आगे बढ़ाना है तो मॉडर्न टेक्निक में आप चूजे निकालने वाली पर्याप्त मात्रा में जो मशीनें होती है इनका इस्तेमाल कीजिए। फिर आपका सवाल आएगा कि सर ऐसा कौन सा वह व्यक्ति है कि जो हमें गारंटी के साथ यह मशीन दे पाएगा? तो दोस्तों आपके लिए बहुत ही खुशी की बात है कि खुद इंडियन मुर्गी पालन आपका यूट्यूब चैनल यानी खुद मैं उदय लाड आपको मशीन पहुंचाऊंगा। मैंने आपके लिए जो मशीन डिजाइन की है उसमें सेमी ऑटोमेटिक, फुल्ली ऑटोमेटिक सभी मशीन आपको पहुंचाई जाएगी। और साथ ही में दोस्तों मशीन डैमेज निकलती है तो मेरी गारंटी रहेगी आपको नई मशीन पहुंचाई जाएगी। मशीन का कोई पुर्जा तीन महीने में खराब होता है तो वह भी आपको नया बदल कर दिया जाएगा। और सबसे बड़ी बात, आपको मशीन देने वाले लाखों मिलेंगे, सैकड़ों मिलेंगे, लेकिन मशीन के साथ चाहिए मेरे हर मुर्गी पालक भाई को गाइडेंस। और दोस्तों गाइडेंस दूसरा तीसरा कोई नहीं तो मैं खुद आपको दे दूंगा। इसके लिए 8421826262 का यह नंबर है, इसको आप मिला सकते हैं। अंडे निकल अंडे चुनने से लेके चूजे निकलने तक आपको पूरी जानकारी दी जाएगी और आखिर में टीकाकरण और ब्रूडिंग का सभी आपको डेमो दिया जाएगा दोस्तों। इसलिए बेफिक्री से आप व्यवसाय की शुरुआत कीजिए, मैं आपके साथ सदैव जुड़ा रहूंगा, इसलिए कोई आपत्ति नहीं। आज तक आपके साथ कोई नहीं था, लेकिन यहाँ से आप यहाँ से आगे दोस्तों उदय लाड आपके साथ सदैव रहेगा। ये आपको मुर्गी पालन के लिए नया सूरज का उदय है दोस्तों, इसलिए इसका आप पालन पोषण अगर फार्म का अच्छा करेंगे और मेरे गाइडेंस के साथ चलेंगे तो 100% मैं आजकल नहीं तो आने वाले सालों में भारत का टोटली दोस्तों नक्शा बदल के रखूंगा और हर जो बेरोजगार है उसके पास रोजगार ही पहुंचा के आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। आप इनक्यूबेटर के बारे में कोई अगर आपके मन में सवाल हो तो आप 8421826262 पर पूछ सकते हैं और उसके बाद इनक्यूबेटर की खरीद कर सकते हैं। और यह वीडियो आपको पसंद आया होगा तो जाते हुए एक लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के पास यह वीडियो पहुंचाने के लिए आप इसको शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat का इस्तेमाल करिए और घर घर तक यह जो दोस्तों क्रांति है इसको पहुंचाने के लिए कृपया कम से कम अपने 5 से लेकर 10 दोस्तों में शेयर कीजिए और उससे उनको देखने को बोलिए जो कि यह व्यवसाय बढ़ सके, भारत बढ़ सके। और इससे दोस्तों सब्सक्राइब भी बढ़ेगा तो हम जो नई आने वाली नीतियां है उसमें इन्फ्लुएंस करके सरकार को सब्सिडी देने के लिए वहां पर दोस्तों 100% आश्वस्त करेंगे। और सब्सक्राइब आपका रहा होगा तो वीडियो की दाएं तरफ निचली साइड को आकर जो लाल निशान दिखता है उसको टच कर दीजिए, उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में घंटे आएंगे, उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन करेंगे तो आपको आने वाला हर वीडियो देखने को मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त uday lad आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन में आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई का और मुर्गी पालक भाई का तहे दिल से बहुत बहुत आभार।